नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। बिहार की राजनीति में काफी हलचल मची हुई है, खासकर चिराग पासवान की वर्तमान राजनीति स्थिति पर। चिराग पासवान जो काफी जोश में थे और उग्र राजनीति कर रहे थे, अब ठंडे पड़ गए हैं। सूत्रों के मुताबिक चिराग पासवान को किसी ने हड़काया है, जिसकी वजह से वह अब राजनीतिक रूप से उतने सक्रिय नहीं है। यह बयान बिहार की राजनीति के संदर्भ में काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि चिराग पासवान का उभरना और फिर अचानक उनका ठंडा पड़ जाना एक बड़ा सवाल खड़ा करता है। चिराग पासवान की राजनीतिक उड़ान को भाजपा ने नियंत्रित किया है। ये साफ तौर पर कहा जा रहा है कि भाजपा ने चिराग के पंख कतर दिए हैं। वो पहले जैसी स्वतंत्र और आक्रामक राजनीति नहीं कर पा रहे हैं। भाजपा ने चिराग के खिलाफ उनकी ही पार्टी और परिवार के सदस्यों का इस्तेमाल किया है, विशेषकर चिराग के चाचा और उनके भाई, जिन्होंने चिराग को मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया। वे भाजपा के खेल का हिस्सा बन गए। कहा जा रहा है कि जो लोग चिराग को मुख्यमंत्री उम्मीदवार के रूप में देख रहे हैं, उनकी राजनीतिक समझ कमजोर है, क्योंकि चिराग पासवान का राजनीतिक अनुभव और ताकत इस दावे को समर्थन नहीं देती। आपको बता दें कि चिराग पासवान के मटिहानी विधानसभा चुनाव का उदाहरण देते हुए उनकी राजनीतिक क्षमता पर सवाल उठाए गए हैं, क्योंकि चिराग पासवान ने अकेले मटिहानी से चुनाव लड़ा, लेकिन वह केवल एक ही सीट जीत पाए और वह विधायक बाद में nitishkumar की पार्टी में शामिल हो गया। इस तथ्य को लेकर सवाल किया गया कि जो व्यक्ति एक विधायक भी नहीं जीत सकता वह मुख्यमंत्री कैसे बन सकता है। इस तंज से यह स्पष्ट होता है कि चिराग की नेतृत्व क्षमता और उनके राजनीतिक भविष्य पर गंभीर संदेह है। आपको बता दें कि चिराग पासवान की भाजपा और प्रधानमंत्री narendramodi के साथ निकटता को भी आड़े हाथों लिया गया है। बता दें कि बात की चर्चा काफी जोरों पर है कि चिराग पासवान को भाजपा का समर्थन प्राप्त है और यह समर्थन ही उनकी राजनीतिक नैया को पार लगा रहा है। चिराग पासवान को मोदी के हनुमान के रूप में प्रस्तुत करते हुए संकेत दिया कि चिराग का राजनीतिक भविष्य पूरी तरह से भाजपा और मोदी के इशारों पर निर्भर है। इस टिप्पणी से यह भी स्पष्ट होता है कि चिराग पासवान की स्वतंत्र राजनीतिक पहचान कमजोर हो चुकी है और वह भाजपा की छत्र छाया में ही अपनी राजनीति को आगे बढ़ा रहे हैं। चिराग पासवान के परिवार और पार्टी में उठापटक की संभावना भी इस बात से स्पष्ट होती है। राजनीतिक गलियारों में इशारा किया गया है कि चिराग के तीनों सांसद भी उनके खिलाफ जाने की फिराक में हैं। यह बात इसको संकेत देता है कि चिराग पासवान की पार्टी और परिवार में आंतरिक कलह है, जिससे उनकी स्थिति और भी कमजोर हो रही है। भाजपा ने चिराग के चाचा और भाई को उनके खिलाफ मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया और इससे पार्टी में फूट की आशंका और बढ़ गई है। चिराग पासवान जो एक समय भाजपा से अलग होकर अपने दम पर चुनाव लड़ने का दमखम दिखा रहे थे, अब भाजपा की छत्र छाया में वापस लौटते दिख रहे हैं।
इस स्थिति में सवाल उठता है कि चिराग पासवान की पार्टी में कितनी ताकत बची है और क्या वह आने वाले चुनाव में अपनी पकड़ बनाए रख पाएंगे या नहीं, क्योंकि विपक्षी दलों के लिए यह स्थिति एक अवसर बन सकती है। यदि चिराग पासवान की पार्टी और परिवार में फूट पड़ती है तो विपक्षी दल इसका फायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि भाजपा ने चिराग को कमजोर करने के लिए सोची समझी रणनीति अपनाई है। चिराग पासवान को कमजोर करके भाजपा ने यह सुनिश्चित किया कि वह बिहार की राजनीति में एक प्रमुख खिलाड़ी नहीं बन पाएंगे। यह स्थिति न केवल चिराग के लिए बल्कि उनके समर्थकों और पार्टी के लिए भी चिंता का विषय है। अब यह देखना होगा कि चिराग पासवान इस चुनौती को कैसे सामना करते हैं और क्या वह अपनी खोई हुई राजनीतिक ताकत को फिर से हासिल कर पाएंगे या नहीं। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। बड़ी खबर के बने हमारे साथ और देखते रहिए news24। धन्यवाद।